नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel SP news 91 में। आप देख सकते हैं, अगर आप भी यूपी के अंदर home guard की ड्यूटी पर कार्यरत हैं तो आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकलकर सामने आई है। मैं आपको बता दूं, सरकार द्वारा आपके लिए बहुत सारी सुविधा स्टार्ट कर दी गई है, जिसमें आप सभी लोगों को रिटायरमेंट के बाद मिलेंगे सात लाभ। अब आपके मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि वो सात लाभ कौन-कौन से हैं, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और जानिएगा वो सात लाभ जो सरकार आपको देने जा रही है, और आपको पेंशन का भी लाभ मिलेगा और आपका पीएफ भी कटेगा। सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और जानिएगा कि क्या है वो सात लाभ और पेंशन का लाभ आपको कैसे मिलेगा। तो आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। और मैं आपको बता दूं, यदि आपने चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा। home guard विभाग उत्तर प्रदेश द्वारा राज्य में लगभग तीस हज़ार home guard स्वयंसेवक के पदों पर भर्ती की तैयारी की जा रही है। विभाग जल्द ही इस भर्ती के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर सकता है। हम आपको बताते हैं पूरी न्यूज़ की क्या है और वो सात लाभ आपको क्या मिलने वाले हैं। उससे पहले जानते हैं, उत्तर प्रदेश home guard विभाग इस माह के अंत तक तीस हज़ार home guard स्वयंसेवक के पदों पर भर्ती आयोजित कर सकता है। इन पदों पर आवेदन करने के लिए जनवरी में नोटिफिकेशन जारी, जारी होने की उम्मीद लगाई जा रही थी, लेकिन इन पदों पर आवेदन करने के लिए मैं आपको बता दूं, प्रदेश में इन जवानों की कुल संख्या एक लाख अट्ठारह हज़ार एक सौ नब्बे के करीब प्रस्तावित है, लेकिन कई मीडिया रिपोर्ट में छपी खबर के मुताबिक वर्तमान में केवल नब्बे हज़ार home guard सिपाही ही कार्यरत हैं। इनमें प्रत्येक वर्ष लगभग पाँच हज़ार सिपाही रिटायर्ड भी हो जाते हैं। ऐसे में home guard विभाग home guard स्वयंसेवक की भारी कमी महसूस कर रहा है। माना जा रहा है कि UP होमगार्ड विभाग की ओर से प्रदेश सरकार को इस संबंध में अवगत कराया जा चुका है। home guard विभाग अब राज्य की मंजूरी का इंतजार कर रहा है। प्रदेश सरकार की ओर से ग्रीन सिग्नल मिलते ही भर्ती प्रक्रिया की शुरुआत की जा सकती है। ऐसे में इस भर्ती की आवेदन प्रक्रिया में भर्ती संबंधित अन्य जानकारी के लिए उम्मीदवारों को home guard विभाग की उत्तर प्रदेश की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करते रहना चाहिए। और अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि भविष्य में हमारे द्वारा हमारे चैनल पर अपलोड की गई वीडियो आपके मोबाइल तक समय से पहुंच जाए। अब बात करते हैं अन्य सात लाभ। अब पहले मैं आपको बता दूं कि अगर कोई home guard की नई भर्ती होगी तो उसका चयन किस आधार पर होगा। तो यूपी होमगार्ड स्वयं सेवक भर्ती में उम्मीदवारों का चयन लिखित परीक्षा, शारीरिक मानक परीक्षा और शारीरिक दक्षता परीक्षा व डॉक्यूमेंट परीक्षण के बाद ही तैयार की जाने वाली मेधा सूची के आधार पर किया जाता है। अब मैं आपको बताता हूं कि home guard को वो सात लाभ कौन से मिलने वाले हैं जो सरकार की तरफ से अभी फ़िलहाल जो इनका home guard का वेतन है फ़िलहाल वर्तमान समय में, वो बता दूं वर्तमान समय में उत्तर प्रदेश के home guard जवानों को लगभग पाँच सौ रुपये प्रतिदिन के हिसाब से सैलरी दी जाती है। इससे पहले home guard जवानों को तीन सौ पिछहत्तर रुपये प्रतिदिन के हिसाब से सैलरी मिलती थी, लेकिन इसे एक सौ पच्चीस रुपये बढ़ाकर पाँच सौ रुपये कर दिया गया है। ऐसे में यह अनुमान लगाया जा रहा है कि नई भर्ती के अंतर्गत इसमें चयनित होने वाले अभ्यर्थियों को यूपी पुलिस के सिपाही पदों पदों कर समान वेतन दिया जा सकता है या यूपी पुलिस आरक्षी को मिलने वाला अतिरिक्त सुविधाएं दी जा सकती है। जैसे कि क्या है पेंशन सुविधा से जुड़ी जानकारी। मैं आपको बता दूं, मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के मुताबिक पंद्रह हज़ार रुपये के मूल वेतन पर ही पीएफ कटौती का प्रावधान किया जा रहा है। इसका संज्ञान लेकर ही क्षेत्रीय भविष्य निधि आयुक्त ने home guard के पीएफ कटौती का निर्देश दिया है। उनका कहना है कि सरकारी व गैर सरकारी संस्थान भविष्य निधि के दायरे में आते हैं। home guard के परिजनों को सामाजिक सुरक्षा नहीं मिली है, अब पीएफ कटौती जरूर हो गई है। ये होगा फ़ायदा। मैं आपको बता दूं, सेवानिवृत्त के बाद यानी कि जब आप रिटायर हो जाएंगे, पीएफ खाते में जमा धनराशि ब्याज सहित मिलेगी। सेवानिवृत्त के बाद पेंशन का लाभ मिलेगा। सेवा आ, सेवा के दौरान मृत्यु होने पर फैमिली पेंशन पति को आजीवन में दो बच्चों को 25 वर्ष की उम्र तक। मृत्यु की दशा में आश्रित परिजनों को न्यूनतम एक हज़ार में अधिकतम सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति माह की दर से पेंशन का भुगतान। मृत्यु के बाद आश्रित परिजनों को एम्प्लॉयड डिपो डिपॉजिट लिंक इंश्योरेंस के सात लाख रुपए मिलते हैं। बेटी की शादी, बच्चों की पढ़ाई व इलाज, भवन निर्माण के लिए पीएफ से एडवांस की व्यवस्था, पीएफ की धनराशि पर सालाना साढ़े आठ फीसदी ब्याज। कैसे करें? तो ये सब फ़ायदे, ये सब सात फ़ायदे आप सभी home guard भाइयों को मिलने वाले हैं। आगे इसके बारे में जैसे ही कोई ऑथेंटिक अपडेट आती है, अभी सरकार इन पर विचार कर रही है, इसलिए जैसे ही कोई आधिकारिक नोटिफिकेशन जारी होती है तो हमारे चैनल द्वारा आपको सबसे पहले सूचित कर दिया जाएगा। आपको वीडियो को कैसी लगी प्लीज़ कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।